केकेआर है बिल्कुल तैयार, क्या आएगी इस बार ट्रॉफी तीसरी बार? दिल्ली ने ओवर कॉन्फिडेंस के चक्कर में हार गई अपना छठवीं हार। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली को कलकत्ता ने शानदार तरीके से 16.2 ओवर में हरा दिया है दोस्तों, और बुरी तरीके से हराया है। आईपीएल में 16.2 ओवर में हारने का मतलब है कि आपने रन नहीं बनाया था। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली के साथ आज कुछ भी अच्छा नहीं हुआ है। कलकत्ता ने फिर से अपना दूसरे नंबर पर दावेदारी मजबूत कर दी है 12 अंकों के साथ कलकत्ता की टीम। जी हाँ दोस्तों, शानदार गेंदबाजी देखने को मिला कलकत्ता के स्पिनरों द्वारा और घटिया कैप्टेंसी और घटिया बल्लेबाजी देखने को मिला दिल्ली के गेंदबाजों द्वारा, दिल्ली के बल्लेबाजों द्वारा और दिल्ली के कप्तान ऋषभ पंत द्वारा। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौवन रनों का टारगेट मात्र दिया गया था कलकत्ता नाइट राइडर्स को, जहां दो सौ चौवन, दो सौ बासठ सेफ नहीं है उसी ईडन गार्डन पर। उस समय आपका एक सौ चौवन क्या करेगा, और उसमें भी आपकी गेंदबाजी इतनी घटिया रहती है कि पहले ही ओवर में 23 रन खाते हैं आपके गेंदबाज और कैच छोड़ते हैं और फील्डिंग खराब करते हैं। तो कहां से आप लोग जीतने के बारे में सोच रहे हैं? कभी नहीं जीत सकते हैं मुकाबला ऐसे। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली की बहुत बुरी हार हुई है और दिल्ली का जो उम्मीद था कि प्लेऑफ में शायद दिल्ली पहुंच जाए, क्योंकि अगर आज दिल्ली जीत जाती तो 11 मैच में 12 पॉइंट के साथ 2 नंबर पर दिल्ली चली जाती, कलकत्ता से भी पहले दिल्ली चली जाती। भले माइनस में नेट रन रेट था लेकिन अंक 10 था दिल्ली का। और अब 11 मैच खेल चुकी है दिल्ली और मात्र 10 अंकों के साथ 6 नंबर पर विराजमान है और छह दस अंकों के साथ 5 टीम जाम की हुई है जगह को। 5 अच्छा खेलेगी टॉप 4 में जाएगी और जो अच्छा नहीं खेलेगी वो बाहर के रास्ता देखेगी। हालांकि राजस्थान रॉयल्स और कलकत्ता की बात करें तो लगभग ये दोनों टीमें को पहुंचना तय हो चुका है, क्योंकि राजस्थान रॉयल्स के तो 16 अंक हो चुके हैं, लेकिन कलकत्ता की बात करेंगे तो दोस्तों 12 अंक है और अभी भी 5 मैच बचे हुए हैं। कलकत्ता ने 9 मैच ही अभी तक खेला है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, केकेआर ने मात्र अभी 9 मैच खेल करके 6 मुकाबला जीती है उन्होंने और 3 हारा है। जी हाँ दोस्तों, और 12 अंकों के साथ 2 नंबर पर विराजमान है। बात करते हैं दोस्तों शुरू से मैच पर तो टॉस होता है और ऋषभ पंत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला करते हैं। उसी समय से दर्शक के माइंड में कि बिजली कौंधने लगता है कि ये क्या किए, सारे लोग फील्डिंग कर रहे हैं टॉस जीतकर, ऋषभ पंत साहब ने बैटिंग का फैसला किया। और इसी ग्राउंड पर ईडन गार्डन पर 4 दिन पहले पंजाब की टीम दो सौ बासठ रन चेस करके जीती थी कलकत्ता के खिलाफ ही। जी हाँ दोस्तों, वही गेंदबाज के खिलाफ दो सौ बासठ रन जब जब चेस होता है तो आपने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला क्यों नहीं किया जो आप बल्लेबाजी ले लिए। चलिए बल्लेबाजी तक तो ठीक था, ले लिए। उसके बाद बल्लेबाजी करने आते हैं पृथ्वी शॉ और फ्रेजर मैगर्क, और शुरुआत तो में तो 3 चौके पड़ते हैं मिचेल स्टार्क को, लेकिन वैभव अरोरा की स्विंग जाती हुई गेंद पर जल्दी से ही जल्दी आउट हो जाते हैं लेग साइड के गेंद पर पृथ्वी शॉ। और उसके बाद तो समझिए दिल्ली की लुटिया ही डूब जाती है। पावर प्ले में रन तो 67 रन बना देती है दिल्ली कैपिटल्स, लेकिन 3 बहुमूल्य विकेट गिरा देती है। उसके बाद से आप मिडिल ऑर्डर फेज की बात करते हैं तो 5 विकेट मिडिल ऑर्डर फेज में 100 रन के भीतर गिर जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, मतलब 103 रनों पर 8 विकेट गिर गए होते हैं दिल्ली कैपिटल्स का तो संजोग कहिए कि कुलदीप यादव जो लाज बचा लिया है ऋषभ पंत को, जो सोलहवां सत्रहवां ओवर तक मैच चला गया है, नहीं तो अगर वो 35 रन नहीं बनाते कुलदीप यादव तो शायद 110 के नीचे ही ऑल आउट हो जाती दिल्ली की टीम। जी हाँ दोस्तों, 35 रन कुलदीप यादव बल्लेबाजी करते हुए बनाए और दिल्ली की तरफ से टॉप स्कोरर रहे हैं कुलदीप यादव। इसी से आप समझ टीम का स्थिति क्या होगा जब कुलदीप यादव टॉप स्कोरर 35 रन 26 गेंद में रह रहे हैं तो बल्लेबाज क्या किए हैं इस टीम के, इसी से आप समझ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इंपैक्ट प्लेयर के रूप में बल्लेबाज को ही लिया गया कुमार कुशाग्र को, वो भी कुछ नहीं कर पाए और मुकेश कुमार इसी के चलते आज नहीं खेल पाए हैं मुकाबला, क्योंकि मुकेश कुमार को इंपैक्ट प्लेयर के रूप में, बॉलर के रूप में दिल्ली लेने वाली थी, लेकिन विकेट जल्दी जल्दी गिर जाने के कारण बल्लेबाज को ही लेना पड़ा और कुमार कुशाग्र को लेकर के आई इंपैक्ट प्लेयर के रूप में दिल्ली, लेकिन कुछ नहीं कर पाए हैं और वो भी एक रन बना करके आउट हो जाते हैं। किसी तरह गिरते पड़ते एक सौ तिरपन रनों तक पहुंच जाती है दिल्ली की टीम। लगता है कि पिच स्लो है, थोड़ा बहुत बॉल फंस कराएगा, अगर अच्छा से होगा तो मुकाबला तो लो स्कोरिंग मैच भी अच्छा खासा देखने को मिलता है, मैच में जान रहेगा। लेकिन कलकत्ता के तो ओपनर बल्लेबाज को आप जानते ही हैं, फिल सॉल्ट और सुनील नारायण ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। पहला ओवर लेकर आते हैं लिजार्ड विलियम्स, और लिजार्ड विलियम्स का इतना खराब दिन रहता है जितना कोई भी प्लेयर का इतना भगवान न करे दिन खराब हो। पहले गेंदबाजी में पहली ओवर में तेईस रन देते हैं, दूसरा ओवर लेकर आते हैं खलील अहमद, उसके पहले ही बॉल पर फिल सॉल्ट का ही शानदार कैच छोड़ देते हैं। उसके बाद जब तीसरा ओवर लेकर आते हैं उसमें चौदह रन इनको पड़ जाता है। उसके बाद जब बाउंड्री पर फील्डिंग करने जाते हैं तो जीएमपी इनके बीच में है, बॉल पास हो जाता है चौका के लिए। मतलब इनके साथ आज कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा था। और फिल सॉल्ट का दूसरे ही ओवर में कैच छोड़ने के बाद फिल सॉल्ट फिर कहाँ छोड़ने वाले हैं। शानदार अर्धशतक फिर से बनाए हैं और मैच को पावर प्ले में ही लगभग खत्म कर दिए हैं। छह ओवर में उनासी रन बिना किसी नुकसान के बना करके। जी हाँ दोस्तों, छह ओवर में उनासी रन पावर प्ले में कलकत्ता का स्कोर है। जब आप एक सौ चौवन चेस कर रहे थे, उनासी रन जब आपका पावर प्ले में बन गया तो आप मैच में बचा ही क्या है। उसके बाद स्पिनर को लेकर आते हैं। हालांकि स्पिनर को अगर पहले दूसरा ओवर से लेकर आ रहे थे तो शायद मैच में कुछ हो सकता था। ऐसे एज ए कमेंटेटर भी यही बात कह रहे थे, लेकिन सातवें ओवर में लेकर आते हैं अक्षर पटेल को और पहले ही बॉल पर आउट हो जाते हैं सुनील नारायण। उसके अगले ओवर में आते हैं अक्षर पटेल और फिल सॉल्ट आउट हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं आज के मैच में ऋषभ पंत की ओवर कॉन्फिडेंस के कारण गेम हारी है दिल्ली, और कप्तानी भी अच्छी नहीं हुई है, बल्लेबाजी तो बिल्कुल घटिया हुई है, और गेंदबाजी की बात करें वो भी बिल्कुल ही सही नहीं हुआ है। कुल मिलाकर के अब दिल्ली का भी रास्ता लगभग नहीं ही समझिए प्लेऑफ का, क्योंकि तीन मैच बचे हुए हैं और तीनों के तीनों उनको जीतना पड़ेगा प्लेऑफ में जाने के लिए, जो कतई संभव नहीं लग रहा है। जी हाँ दोस्तों, कि आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। जब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।